हेलो, नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava, bhargava classes के इस youtube channel में आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है 25 महत्वपूर्ण इतिहास के प्रश्न जो कि हर बार लगभग एग्जाम में पूछे ही जाते हैं और ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि एग्जामों में जो है वो रिपीट होते हैं। ठीक है, तो आपका आगामी जो भी एग्जाम है जहां पर इंडिया जीके से संबंधित प्रश्न पूछे जाने हैं तो वहां के लिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होगा। ठीक है, इसको आप एज ए प्रैक्टिस भी ले सकते हैं कि आपने सब चीज पढ़ लिया हो तो इसको आप एज ए रिवीजन के तौर पर भी ले सकते हैं। देख लीजिएगा कि इन 25 प्रश्नों में आपके कितने प्रश्न जो है वो सही होते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक बात और कहना चाहेंगे कि यदि अभी तक आप लोगों ने bhargava classes के इस youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द जो है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिए और जो है वो बेल का आइकन, अ, जो है प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलता रहे। ठीक, और हमारा जो bhargava classes का टेलीग्राम ग्रुप है उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर जो है वो ये पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड करा दिया जाता है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहला प्रश्न है इसके अंदर में कि चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था। यदि आप लोगों ने पढ़ा होगा तो आप लोग बहुत अच्छे से जो है वो, अ, बना लेंगे। ठीक, तो जो है वो चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था वो यहाँ पर जो है वो पूछा जा रहा है, तो आप लोगों को बताना है। तो अपना जो है वो आंसर आप लोग खुद से टिक कर लीजिएगा, उसके बाद जब हम यहाँ पर बताएंगे तो जो है वो उसको मैच कर लीजिएगा कि आपका सही हो रहा है या गलत हो रहा है। ठीक, तो देखते हैं यहाँ पर। तो देखिए, चालुक्य वंश का जो संस्थापक था वो कौन था इनमें से, तो देखिए वो था पुलकेशिन वन। ठीक है, या प्रथम बोलते हैं इसको, पुलकेशिन प्रथम। ठीक है, ये जो था चालुक्य वंश का संस्थापक था। तो पुलकेशिन प्रथम जो है वो चालुक्य वंश का प्रथम वास्तविक शासक था। ठीक है, दूसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। हर्यक वंश का शासक अजातशत्रु किसका पुत्र था? बहुत बार अगर आप लोगों ने एग्जाम दिया होगा तो वहां पर यह प्रश्न जो है वो पूछा गया है कि हर्यक वंश का शासक अजातशत्रु किसका पुत्र था। तो यहां पर जो सही आंसर होगा वो होगा बिंबिसार का पुत्र था। कौन था? बिंबिसार का पुत्र था अजातशत्रु। ठीक है, याद रखिएगा। देखिए, हर्यक वंश का जो शासक था अजातशत्रु बिंबिसार का पुत्र था। अजातशत्रु जो है वो बौद्ध धर्म का अनुयायी था। यह प्रश्न भी एग्जाम में जो है वो पूछा गया है, इसलिए इसको ध्यान में रखिएगा। अजातशत्रु कौन से धर्म का अनुयायी था? तो बौद्ध धर्म का अनुयायी था। और उसके शासनकाल में प्रथम बौद्ध संगीति राजगृह, ठीक है, बिहार के समस्ती, अ, सप्तपर्णी गुफा में जो है वो महाकश्यप की अध्यक्षता में हुई थी। तो प्रथम बौद्ध संगीति जो है वो अजातशत्रु के टाइम पर हुआ था, तो याद रखिएगा। ठीक है, एग्जाम में पूछा जाता है बौद्ध धर्म का अनुयायी था ये। तीसरा प्रश्न है कि 326 ईसा पूर्व में किसकी लड़ाई सिकंदर महान के राजा के द्वारा पोरस के विरुद्ध जो है वो लड़ी गई थी। ठीक है, पंजाब का राजा पोरस था और सिकंदर महान, तो इन दोनों की जो लड़ाई हुई थी 326 ईसा पूर्व, तो इनमें से बताना है कि वो कौन सी लड़ाई थी। तो आप सभी जानते हैं कि वो थी झेलम की लड़ाई। झेलम की लड़ाई को जो है वो हाइडेस्पिस की लड़ाई भी जो है वो कहा जाता है, तो इसको याद रखिएगा। ठीक है, देखिए, झेलम का युद्ध भारतीय इतिहास का सबसे भीषण युद्ध रहा है। झेलम की ये लड़ाई जो है वो इतिहास के महान सम्राट विश्व विजेता जो है वो सिकंदर और पंजाब के राजा पोरस के बीच में हुई थी। इस भीषण संग्राम को सिकंदर और पोरस का युद्ध तथा हाइडेस्पीस, ये भी एग्जाम में जो है वो पूछा जाता है कि हाइडेस्पीस का युद्ध किसके किसके बीच हुआ था, तो हाइडेस्पीस युद्ध के नाम से जो है वो जाना जाता है और 326 ईसा पूर्व ये हुआ, ठीक है, तो याद रखिएगा। चौथा प्रश्न है कि निम्न में से कौन प्रतिहार वंश का महानतम शासक था? तो प्रतिहार वंश का जो महानतम शासक था वो यहाँ पर बताना है आपको। तो प्रतिहार वंश का जो महानतम शासक था वो था मिहिर भोज या भोज प्रथम इसको कहा जाता है, तो नाम याद रखिएगा। प्रतिहार वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली और प्रतापी राजा जो था वो था मिहिर भोज। इसकी राजधानी जो थी वो थी कन्नौज। इसने आदि वराह की उपाधि जो है वो धारण की थी, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। और मिहिर भोज जो है वो वैष्णव धर्म का अनुयायी था, ठीक, तो याद रखिएगा। पांचवा प्रश्न है कि प्राचीन भारत में गांधार कला शैली को किस राजवंश ने विकसित किया था? तो गांधार कला शैली को जो है वो कौन से राजवंश ने विकसित किया था? कई बार एग्जामों में जो है वो पूछा जा चुका है। तो कुषाण वंश, कौन सा वंश? कुषाण वंश, ठीक है, तो याद रखिएगा। देखिए, गांधार ने बौद्ध कुषाण राजाओं के अधीन पहली शताब्दी से पांचवी शताब्दी तक अपनी ऊंचाई प्राप्त की थी और भारतीय उपमहाद्वीप के गांधार क्षेत्र में प्राचीन काल में गांधार कला नामक बौद्ध मूर्तिकला की एक अनूठी जो है वो शैली विकसित की थी। तो कुषाण वंश याद रखिएगा। छठवां प्रश्न है कि मोहम्मद गौरी ने सबसे पहला आक्रमण कब किया था? मोहम्मद गौरी को आप बहुत अच्छे से जानते हैं। यदि अभी आप लोगों ने आ, कुछ टाइम पहले पृथ्वीराज चौहान जो है वो मूवी देखी होगी तो वहां से आपको मोहम्मद गौरी के बारे में बहुत अच्छे से जो है वो मालूम पड़ा होगा। तो ये जो मोहम्मद गौरी है इसने पहला आक्रमण जो है वो कब किया था? तो मोहम्मद गौरी ने जो है पहला आक्रमण किया था 1175 ईस्वी में, ठीक है, 1175 ईस्वी याद रखिएगा। देखिए, गौरी ने भारत पर पहला आक्रमण जो है वो 1175 ईस्वी में मुल्तान पर किया। दूसरा आक्रमण जो है वो 1178 ईस्वी में किया गुजरात पर। इसके बाद उसने ग्यारह सौ उन्यासी से छियासी ईस्वी के बीच जो है उसने पंजाब पर फतेह हासिल की। इसके बाद उसने ग्यारह ईस्वी में पेशावर तथा ग्यारह ईस्वी में सियालकोट को अपने कब्जे में जो है वो किया था। और मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान का जो है वो तराइन का युद्ध अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो ग्यारह में जो है वो तराइन का पहला युद्ध हुआ था मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में, ठीक है, तो वो भी आपको याद रखना है, वो भी क्वेश्चन जो है वो इसमें आएगा, ठीक है। सातवां प्रश्न है कि किस भारतीय शासक को महमूद गजनी ने वर्ष 1001 ईस्वी में पराजित किया? तो वर्ष 1001 ईस्वी में किसको जो है वो पराजित किया था? तो यहां पर जो सही आंसर है वो है जयपाल को।
जयपाल एक राजा थे, उसको जो है वो 1001 ईस्वी में पराजित किया था। तो 1001 ईस्वी में महमूद गजनवी गजनवी का दूसरा आक्रमण जो है वो हिंदू शाही राज्य पर हुआ। इस समय हिंदू शाही वंश का राजा जो था वो था जयपाल, ठीक है। महमूद गजनवी व जयपाल के मध्य पेशावर के निकट जो है युद्ध हुआ, जिसमें जयपाल जो है वो पराजित हो गया। महमूद ने हिंदू शाही वंश की राजधानी वैदेही पर अधिकार कर लिया था, ठीक है, तो याद रखिएगा। आठवां प्रश्न है कि रावी नदी का ऋग वैदिक नाम क्या है? अक्सर एग्जामों में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, ठीक है, तो नाम याद रखना है आपको कि रावी नदी का जो है वो ऋग वैदिक नाम क्या है। ऐसे कई प्रकार की नदियाँ हैं जिनके ऋग वैदिक नाम है, तो उनको भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर सही आंसर है पारुष्णी या पारुसी, ठीक है, तो नाम याद रखना है ये। रावी उत्तरी भारत में बहने वाली एक नदी है, इसका ऋग्वैदिक कालीन नाम है पारुष्णी तथा इसे लोहा सॉरी लाहौर नदी भी कहा जाता है। नवा प्रश्न है कि किस वंश ने महाबलीपुरम के पंच रथों का निर्माण किया? यह भी कई बार एग्जामों में जो है वो पूछा जा चुका है कि पंच रथों का निर्माण जो है वो किसने किया। तो क्या होगा यहाँ पर सही आंसर? तो पल्लव वंश, ठीक है, कौन सा वंश? पल्लव वंश। तो नाम याद रखना है आपको। देखिए, पाँच रथों का निर्माण जो है वो सातवीं शताब्दी में राजा महेंद्र वर्मन प्रथम के शासनकाल के दौरान 600 से 630 ईस्वी से और उनके पुत्र नरसिंह वर्मन प्रथम के पल्लव वंश के 630 से छह सौ अड़सठ ईस्वी से जो है वो पता चलता है। तो नाम भी याद रखना है इनके, पल्लव वंश भी याद रखना है आपको। दसवां प्रश्न है कि प्रसिद्ध चिकित्सक जीवक किसके द्वारा नियुक्त किए गए थे? तो जो जीवक थे, प्रसिद्ध चिकित्सक थे, वो किसके द्वारा नियुक्त किए गए थे? एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये नियुक्त किए गए थे बिंबिसार के द्वारा। किसके द्वारा? बिंबिसार के द्वारा। जीवक को जो है वो भारतीय राजा बिंबिसार द्वारा नियुक्त किया गया था। वह बुद्ध के निजी चिकित्सक भी रहे थे। वह पांचवी ईसा पूर्व में राजगृह, जिसको हम वर्तमान में राजगीर कहते हैं, वहाँ रहते थे, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि 618 ईस्वी में हर्षवर्धन को निम्न में से किसने पराजित किया था? तो आपको बताना है कि हर्षवर्धन को जो वह 618 ईस्वी में इनमें से किसने पराजित किया था। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वह है पुलकेशिन द्वितीय, ठीक है। किसने किया था? पुलकेशिन द्वितीय ने। पुलकेशिन द्वितीय ने 618 ईस्वी में हर्षवर्धन को हराया। वह चालुक्य वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक था, ठीक है। बारहवां प्रश्न है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग हर बार एग्जाम में जो है वो ये पूछ लिया जाता है, ठीक। तो किसके द्वारा जो है स्थापित की गई थी? आप सभी को मालूम होगा ये धर्मपाल के द्वारा। किसके द्वारा? धर्मपाल के द्वारा।
इस विश्वविद्यालय की स्थापना पाल वंश के राजा धर्मपाल ने आठवीं सदी के अंतिम वर्ष या नौवीं सदी की शुरुआत में की थी। करीब चार सदियों तक वजूद में रहने के बाद में तेरहवीं सदी की शुरुआत में यह नष्ट हो गया था। एक यह मान्यता है कि महाविहार के संस्थापक राजा धर्मपाल को मिली उपाधि विक्रमशील के कारण संभवतः इसका नाम विक्रमशिला जो है वो पड़ा था। ठीक है, तो नाम याद रखिएगा। और देखिएगा कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं और कितने गलत हो रहे हैं। ठीक है, किस शासक ने वर्ष ग्यारह सौ इक्यानवे में मोहम्मद गौरी को पराजित किया था? देखिए ये प्रश्न आ गया है यहाँ पर। तो मोहम्मद गौरी को ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज चौहान ने जो है वो पराजित किया था और इसके बाद में ग्यारह सौ बयानवे में जो है वो मोहम्मद गौरी ने जो है वो पृथ्वीराज को पराजित कर दिया था। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। इन दोनों की लड़ाई जो है वो ग्यारह सौ इक्यानवे में प्रथम तराइन की लड़ाई कहते हैं और द्वितीय तराइन की लड़ाई जो है वो ग्यारह सौ बयानवे में हुई थी पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में। तो ये याद रखिएगा पॉइंट। चौदह प्रश्न है कि भारत में चार बाग शैली के संस्थापत्य की शुरुआत किसने की? तो चार बाग शैली के जो संत्यापत की जो शुरुआत है वो की थी मुगलों ने। किसने किया था? मुगल ने। ठीक है, देखिए चार बाग जो है वो भारत का सबसे प्राचीन मुगल गार्डन भी है, जिसे मूल रूप से मुगल सम्राट बाबर ने 1528 में चार बाग शैली में जो है वो बनवाया था। तो याद रखिएगा। पंद्रहवां प्रश्न है कि नंद वंश का अंतिम शासक निम्न में से कौन था? तो नंद वंश का जो अंतिम शासक था वो कौन था? तो आप सभी जानते हैं इनके बारे में भी कि घनानंद जो है वो नंद वंश का अंतिम शासक था। किस धर्म के भिक्षुओं के लिए चैत्य और विहारों का निर्माण किया गया था? तो ये चैत्य और विहार तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि बौद्ध धर्म के लिए किया गया था। सत्रहवां प्रश्न है कि गुजरात के उस आखिरी हिंदू राजा वंश का नाम क्या था जिसका शासनकाल 1244 से 1304 तक चला? तो देखिए ये एक थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, यदि आप लोगों ने पढ़ा होगा तो आप इसको बना लेंगे और नहीं पढ़ा हो तो आप नहीं बना पाएंगे। तो यहां पर जो सही आंसर होगा वो होगा वाघेला राजवंश। कौन सा राजवंश? वाघेला राजवंश था। ठीक है, वाघेला राजवंश एक भारतीय राजवंश था जिसने तेरहवीं शताब्दी में गुजरात पर शासन किया, जो कि 1244 से 1304 तक माना जाता है। अठारहवां प्रश्न है कि वराहमिहिर के द्वारा निम्न में से कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो यहां पर जो सही आंसर होगा, देखिए आपने भी आंसर जो टिक करते चलिए और चेक करते चलिए कि आपके आंसर सही हो रहे हैं या गलत हो रहे हैं, आपका भी रिवाइज हो जाएगा। ठीक है, तो बृहद संहिता के जो है वो ये लेखक थे। ठीक है, वराहमिहिर। तो बृहद संहिता जो है वराहमिहिर द्वारा लिखी गई थी। बृहद संहिता वराहमिहिर द्वारा छठवीं शताब्दी में संस्कृत में रचित एक विश्वकोश है जिसमें मानव रुचि के विविध विषयों पर लिखा गया है। इसमें खगोल शास्त्र, ग्रहों की गति, ग्रहण, ठीक है, वर्षा, बादल, वास्तुशास्त्र, फसलों की वृद्धि, इत्र निर्माण, लग्न, पारिवारिक संबंध, रत्न, मोती एवं कर्म कांडों का जो है वो वर्णन किया गया है। ठीक, तो इसको भी याद रखिएगा कि बृहद संहिता के अंदर में क्या क्या है।
उन्नीसवां प्रश्न है कि निम्न में से किस मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट वंशों के द्वारा किया गया था? तो ये भी आप अच्छे से जानते होंगे, कई बार एग्जामों में पूछा भी गया है, तो कैलाश मंदिर, ठीक है, कैलाश मंदिर का जो है वो निर्माण किया था। कैलाश मंदिर जो है वो राज्य महाराष्ट्र, जिला औरंगाबाद, स्थापना जो है वो राष्ट्रकूट वंशों के द्वारा जो है वो किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, राजतरंगिणी पुस्तक के लेखक कौन है? ये तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि कल्हण जो है वो राजतरंगिणी पुस्तक के लेखक है। तो राजतरंगिणी कल्हण द्वारा रचित एक संस्कृत ग्रंथ है। राजतरंगिणी का जो है वो शाब्दिक अर्थ है राजाओं की नदी, जिसका भावार्थ है राजाओं का इतिहास या समय प्रवाह। तो राजाओं का इतिहास या समय प्रवाह बताती है राजतरंगिणी, और यह कविता के रूप में है जिसमें कश्मीर का इतिहास वर्णित है, जो महाभारत काल से आरंभ होता है। तो याद रखिएगा, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इक्कीसवां प्रश्न है कि तराइन की दूसरी लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? तो ये तो आप सभी जानते हैं, अभी मैंने आपको बताया कि मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में ग्यारह सौ बयानवे में तराइन की जो है वो दूसरी लड़ाई लड़ी गई, और ग्यारह सौ इक्यानवे में जो है वो तराइन का जो है वो पहला युद्ध हुआ था उन्हीं दोनों के बीच में, पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में। नेक्स्ट प्रश्न है कि 1026 ईस्वी में किसने सोमनाथ मंदिर पर हमला किया एवं इसे लूटा था? तो ये भी आप सभी जानते हैं कि महमूद गजनी ने जो है वो 1026 में सोमनाथ मंदिर पर हमला किया और इसे लूटा था और इसे ध्वस्त भी कर दिया था। तेईसवां प्रश्न है कि प्लासी के युद्ध के समय मुगल सम्राट कौन था? तो प्लासी का युद्ध यदि आप लोगों को मालूम हो कि सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाबों के बीच में, तो इस टाइम पर जो है वो मुगल सम्राट कौन था ये आपको बताना है। तो मुगल सम्राट जो है वो कौन था? तो मुगल सम्राट था आलमगीर द्वितीय, ठीक है, कौन था? आलमगीर द्वितीय। देखिए, आलमगीर द्वितीय प्लासी के युद्ध के समय मुगल सम्राट था। आलमगीर द्वितीय जो है वो जून में यानी 3 जून सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ उनसठ तक भारत का मुगल सम्राट था। वह, ठीक है, छोड़ो इसको। देखिए यहां पर देखिए क्या डेट है, सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ उनसठ तक, और पलासी का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में। तो इस बीच कौन था राजा? तो वो था आलमगीर द्वितीय। निम्नलिखित में से कौन सा शासक मौर्य वंश से संबंधित नहीं था? तो मौर्य वंश से संबंधित कौन सा नहीं था? बिंबिसार। नेक्स्ट प्रश्न है पच्चीसवां और अंतिम प्रश्न। चलिए इसको आप लोगों के लिए छोड़ देते हैं। कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर जरूर बताइएगा कौन कौन ने यहाँ तक वीडियो देखा, किसके किसके कितने प्रश्न सही हुए और इस प्रश्न का अंतिम प्रश्न का उत्तर कौन देता है। तो उड़ीसा के कोणार्क मंदिर का निर्माण निम्न में से किस शासक के द्वारा जो है वो करवाया गया था? तो आपको बताना है कि कौन सा शासक था जिसने उड़ीसा का कोणार्क मंदिर का निर्माण करवाया था, ठीक है। तो ये देखिए 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, ये अक्सर एग्जामों में जो है वो पूछे जाते हैं और आपका एज ए जो है वो प्रैक्टिस भी हो जा रहा है, ठीक है, आप रिवाइज भी कर ले रहे हैं, ठीक। तो इसको शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा और लास्ट प्रश्न का जो है वो आंसर जरूर करिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा वीडियो कैसा लगा, लाइक शेयर जरूर करिएगा। आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।